नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Senani Samachar में। दोस्तों, रोजगार या नौकरी के लिए दूसरे राज्यों में रहने वाले उत्तर प्रदेश और Bihar के लोगों को हर बार Chhath, Diwali और Holi जैसे त्योहारों में घर वापसी के लिए ट्रेनों में मारामारी करनी पड़ती है। एक तो ट्रेनों में रिजर्वेशन नहीं मिल पाता, मिलता भी है तो भीड़ इतनी होती है कि सफ़र के दौरान तमाम तरह की दिक्कतें उठानी पड़ती हैं। इसके चलते घर वापसी की खुशी आधी रह जाती है। वापसी में भी यही स्थिति रहती है। इसका एकमात्र कारण यात्रियों के मुकाबले ट्रेनों की संख्या का काफ़ी कम होना है। यूपी Bihar के लोगों की इस समस्या को देखते हुए केंद्र की मोदी सरकार ने सौ Amrit Bharat Express चलाने का फैसला किया है। Amrit Bharat Express कोई और नहीं बल्कि Vande Sadharan Express का नया नाम है। Vande Sadharan Express का नाम बदल कर ही railway ने अब Amrit Bharat Express कर दिया है। पुशपुल तकनीक पर आधारित अपनी श्रेणी की देश की इस पहली ट्रेन का ट्रायल मुंबई से अहमदाबाद के बीच शुरू हो गया है। सूत्रों के अनुसार पहली Amrit Bharat Express मुंबई से नई दिल्ली और दूसरी ट्रेन मुंबई से पटना के बीच चलाई जाएगी। इनके अलावा पांच अन्य रूटों पटना नई दिल्ली, हावड़ा नई दिल्ली, हैदराबाद नई दिल्ली, एर्नाकुलम गुवाहाटी एवं तंबरम हावड़ा पर भी अगले कुछ दिनों में अमृत भारत ट्रेनें चलाई जाएंगी। जल्द ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इन ट्रेनों को हरी झंडी दिखाएंगे। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में बन रही इन Amrit Bharat Express ट्रेनों के लिए सौ पुशपुल इंजन का order Banaras locomotive works B L W को दिया गया है। पुशपुल उन ट्रेनों को कहते हैं जिनमें आगे पीछे दो इंजन लगे रहते हैं। आगे पीछे इंजन लगे होने से टर्मिनल स्टेशनों पर इन ट्रेनों में इंजन बदलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे यात्रा के समय में काफ़ी बचत होगी। साथ ही आगे पीछे इंजन लगे होने से इन ट्रेनों में जनरेटर यान भी नहीं लगाने पड़ेंगे। इससे शोर में कमी आएगी। पुशपुल तकनीक के कारण यह ट्रेन जल्द रुक सकेगी। साथ ही इसका पिकअप भी परंपरागत ट्रेनों के मुकाबले काफ़ी अच्छा होगा। फीचर की बात करें तो Amrit Bharat Express को देश के आम लोगों, श्रमिकों और कर्मचारियों को ध्यान में रखकर तैयार किया गया है। इन ट्रेनों को छह सौ किलोमीटर से ज़्यादा दूरी यानी लंबी दूरी की यात्रा के लिए तैयार किया गया है। Amrit Bharat Express का रंग केसरिया होगा। इसके इंजन का रंग भी वंदे भारत की तर्ज पर पूरी तरह केसरिया होगा। बाईस कोच की Amrit Bharat Express को एक सौ तीस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलने के लिए तैयार किया गया है। हालांकि देश में railway की पटरियों की स्थिति को देखते हुए इन ट्रेनों को औसतन सौ किलोमीटर प्रति घंटे तक की स्पीड से ही चलाया जाएगा। इस ट्रेन के बाईस कोच में से बारह स्लीपर, आठ जनरल और दो कोच लगेज के लिए होंगे। Amrit Bharat Express में आदर्श स्थिति में एक बार में 1830 यात्री सफ़र कर सकेंगे। Amrit Bharat Express में एसी छोड़कर अधिकतर सुविधाएं वंदे भारत की ही तरह होंगी। इन ट्रेनों को ऑटोमेटिक दरवाजों, सीसीटीवी कैमरों, बायो वैक्यूम शौचालय एवं सेंसर आधारित पानी के नल से लैस किया गया है। साथ ही इनमें एलईडी लाइट, पंखे, स्विच और मोबाइल चार्जिंग पॉइंट की भी बेहतरीन व्यवस्था होगी। कुल मिलाकर अगले कुछ महीनों में रेल यात्रा काफ़ी हद तक आसान हो जाने की संभावना है। तो दोस्तों, आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखें। साथ ही हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें आप तक सबसे पहले उसकी सूचना पहुंचे। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।